नमस्कार, मैं हूँ Karan Detani और आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे how to be happy, खुश कैसे बने या खुश कैसे हों। बात करें खुशी की तो खुशी आपकी डिफ़ॉल्ट स्टेट है। खुशी एक ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप पाते हैं या प्राप्त करते हैं। आप ही खुशी हैं, आप ही खुश हैं। ये मैं क्या कह रहा हूँ? आप ही खुशी हैं, आप ही खुश हैं। क्या मतलब है मेरा? एक छोटा बच्चा जब वो पैदा होता है वो इतना खुश क्यों होता है? जीवन के हर एक मोड़ पे, हर एक पल पे वो इतना कैसे वो हर एक चीज़ को एंजॉय करता है? अगर एक छोटे बच्चे को आप एक छोटा सा लॉलीपॉप भी देते हैं तो वो इतना खुश क्यों महसूस करता है? ऐसा क्या है उस बच्चे के अंदर कि वो इतना खुश है हर एक पल में? हम इतना खुश क्यों नहीं होते? बच्चे ही इतना खुश क्यों? हम में ऐसा क्या है कि हम अलग हैं? छोटा बच्चा हमेशा खुश इसलिए है क्योंकि वो अपने विचारों में कैद नहीं है। संसार के विचार, संसारिक बाधाएँ उसके मन में नहीं है। वो सिर्फ मुक्त है, फ्री है अपने विचारों से। क्योंकि जब हम पैदा होते हैं हम बिल्कुल फ्री होते हैं। खुशी, मन की शांति, ये सब भावनाएँ ये पहले से ही हमारे अंदर हैं और हम ही ये सब भावनाएँ हैं। यही कारण है कि हर एक बच्चा जीवन के हर एक पल को कैसे यूँ एंजॉय करता है, कैसे वो यूँ खुश रहता है हर एक पल में। छोटी सी लॉलीपॉप, छोटी सी टॉफ़ी या किसी का थोड़ा सा प्यार कैसे बच्चे को इतना खुश कर देता है। एक छोटी सी मुस्कुराहट छोटे बच्चे की कैसे हजारों लाखों लोगों को यूँ खुश कर देती है।
और हम किताबें पढ़ते हैं, टेक्निक सीखते हैं, पैसा कमाते हैं, न जाने क्या क्या, ताकि हम लोगों को खुश कर सकें, लोग हमारी प्रशंसा करें और उनके चेहरे पे हँसी आए। मगर एक बच्चा ऐसा क्यों नहीं कर सकता? या एक बच्चा ऐसा क्यों नहीं करता? और नहीं भी करता है तो उसके पास ये सब शक्ति कहाँ से आती है? एक बच्चा ऐसा क्या है उसके पास जो उसकी एक मुस्कुराहट सबको यूँ खुश कर देती है? आप माने या ना माने, मैं तो मानता हूँ कि चाहे आपको बच्चे पसंद हो या ना हो, एक छोटे से बच्चे की मुस्कुराहट आपके चेहरे पे ज़रूर एक मुस्कुराहट लेके आती है। मगर एक दिन आप भी छोटे बच्चे थे, तो क्या बदला आपके अंदर? क्या आप आज एक अलग व्यक्ति हो, या क्या आज भी आप वही छोटा बच्चा हो जो हमेशा से खुश, शांत और यूँ मुक्त है? बदला तो कुछ भी नहीं है सिवाय आपके शरीर के, मगर एक चीज़ है जो बदली है, वो है विचार। आपके मन में हर एक उम्र के साथ विचार आते गए और आप उन विचारों पे ध्यान देकर उनको महसूस करते गए। जब कभी भी, चाहे आप जहाँ भी हों, चाहे आप जो भी महसूस करें, आप अपने विचारों से महसूस करते हैं। विचार के अलावा और कुछ नहीं। अगर आप बुरा महसूस कर रहे हैं या करते हैं तो ज़रूर आप बुरे विचारों को सोचते हैं। अगर आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप अच्छे विचारों को सोचते हैं। हमारी सारी भावनाएँ, सारी फीलिंग्स सब विचारों से ही तो आती है।
दुनिया, परिस्थितियाँ, समस्याएँ, इन सब का हमारी भावनाओं से, हमारी फीलिंग से कोई संबंध नहीं है। जो भी हम महसूस करते हैं वो अपने विचारों से ही करते हैं। विचार ही हैं जो हमारे और खुशी, मन की शांति के रास्ते में आते हैं और कुछ भी नहीं। हम भी आज भी उसी एक मासूम प्यारे से बच्चे की तरह हैं जो हमेशा से फ्री है, मुक्त है संसार की बाधाओं से, समस्याओं से, और वो हमेशा से यूँ खुश है। उसका मन शांत है। वो जीवन के हर एक पल को इस तरह यूँ उसका लुत्फ़ उठाता है कि हर एक पल खुशी और जादू से भर जाता है। आप ही हैं वही बालक, वही बच्चे जो आप हमेशा से थे, हमेशा खुश और शांत। मन की शांति ये आपकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है। नेचुरली आप ही मन की शांति हैं, नेचुरली आप ही हैप्पीनेस हैं, आप ही खुशी हैं। जब मन शांत होता है तो कितना अच्छा लगता है। हर एक पल यूँ सुहावना लगता है, हर एक पल का मज़ा अलग ही आता है। मगर जब मन विचारों से गिर जाता है तो वो सारे विचार हमारे मन के अंदर आ जाते हैं और हमको वैसा महसूस कराते हैं। मगर विचारों का क्या है, वो तो सिर्फ विचार ही हैं। हर एक विचार आपके मन में आता है और वो हमेशा से जा रहा है। कोई भी विचार स्थिर नहीं, ना कभी है, ना कभी था और ना ही कभी होगा। हर एक विचार आपके मन से जा रहा है, मतलब हर एक फीलिंग, हर एक भावना आपके मन से जा रही है। आप हमेशा से मुक्त हैं, फ्री हैं अपनी बैड फीलिंग्स, बुरी भावनाओं से।
खुशी, हैप्पीनेस जिसकी तलाश में आप या हर एक व्यक्ति है, वो कोई चीज़, व्यक्ति या वस्तु नहीं जिसकी आप तलाश कर रहे हैं, वो आप ही हैं। हमेशा से इस प्रेजेंट मोमेंट में, इस वर्तमान के पल में आपको किसी की तलाश नहीं करनी, क्योंकि जिसकी आप तलाश कर रहे हैं वो आप खुद ही हैं। विचारों से मुक्त, इस पल में मौजूद खुशी, ये आप ही हैं। केवल एक ही चीज़ आपके रास्ते में आती है, वो है आपके विचार। मगर विचारों का भी क्या करना, क्योंकि हर एक विचार तो जा रहा है। ये एक विचार है और ये जा रहा है, मगर आप इन पर ध्यान देते हैं और इन विचारों पे आपने अपनी पकड़ बनाई हुई है। मगर आपको एक बार एहसास हो जाए कि ये तो विचार है, ये तो मुझसे दूर जाना ही चाह रहा है, ये तो उसका नेचर है। अगर मैं उसकी पकड़ छोड़ दूँ वो तो अपने आप ही चले जाएगा और हमेशा की तरह मैं तो मुक्त ही हूँ, फ्री, खुश, शांत, हैप्पीनेस, पीस ऑफ माइंड, ये मैं ही तो हूँ। मन कितना शांत होता है इस पल में जब आप विचारों से मुक्त हैं। आप हमेशा हर पल विचारों से मुक्त हैं, क्योंकि कोई भी विचार स्थिर नहीं है। हर एक विचार जा रहा है। जब विचार जा ही रहा है तो मैं उस पर क्यों ध्यान दूं? मुझे कुछ भी नहीं करना उसके बारे में, क्योंकि वो पहले से ही जा रहा है। विचार विचार तो न्यूट्रल है, उनमें कोई शक्ति नहीं। जैसे इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत, बिजली, अगर आप उस पर ध्यान देंगे, उसको छुएंगे तो आपको करंट, शॉक लगेगा। अगर आप उसको नहीं छुएंगे तो आपको एहसास है कि वो बिजली मेरे लिए न्यूट्रल है, उस पर कोई शक्ति नहीं है, वो मुझसे परे है।
ऐसी जब विचार आपके मन में आते हैं तो उनमें कोई शक्ति नहीं है, वो आपसे दूर हैं, आपसे परे हैं। मगर जब आप उनको छूते हैं, उन पे ध्यान देते हैं, तब वो आपको पूरा अच्छा, जैसे भी वो विचार हैं वैसा आपको महसूस कराते हैं। मगर अगर आप इन विचारों पे ध्यान ना दें तो आपको एहसास होगा कि ये पावरलेस है, इनमें कोई शक्ति नहीं है और ये विचार तो हमेशा से जा ही रहे हैं, कोई भी विचार स्थिर नहीं है। तो आपको विचारों के इस मामले में कुछ करना ही नहीं है, क्योंकि विचार तो हमेशा से जा ही रहा है, आप हमेशा से मुक्त हैं। खुशी, मन की शांति, ये तो आपकी नेचुरल स्टेट है। आप इसके साथ पैदा हुए थे, तभी तो एक बालक या एक बच्चे के रूप में आप इतने खुश थे और आज भी आप उतने ही खुश हैं जितना आप उस समय थे। सिर्फ आपके विचार आपके रास्ते में आते हैं और कुछ भी नहीं। कितना सुंदर, कितना सुहावना है ये पल जब आप इस प्रेजेंट मोमेंट में हैं। सो खुश रहने का एक ही तरीका, अपने विचारों को जाने दें, अपने विचारों को जाने दें और अपने विचारों को जाने दें। आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आपसे फिर, और मैं हूँ Karan Detani.